आपका स्वागत करती हूं हमारे खास कारकरम विधायक जी चले गाउंग के ओर में आज हमारे साथ हैं गोरकपुर से भात्वा विधायक सीतल पांडे जी जो की अपने छेट से पहली बार विधायक हैं और 15,000 वोटों से जीते हैं और इससे पहले वो अपने छेट गोरकपुर से विशिवदाल में अद्यच भी रह चुके हैं आए उनसे बात करते हैं गाउं के विकास को लेकर विधायक जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे कारे साथ हमारे खाला विधायक जी आपका पहला प्रश्न करना चाहते क्योंकि गाउं में किसान रहते हैं और जिनको हम भगवान का धर्जा देते हैं किसान ही अन्न का उत्पादन करता है और खाध्यान की द्रिष्ट से हमको आत्मिर्भर बनाता है किसान ही पुरे समाज को भोजन की व्यवस्ता करता है और किर्सी जो हमारी आर्थिक व्यवस्ता की रीड है किसान उसको खेती को मजबूत करता है लेकिन आजादी के बाद आज तक किर्सी की बड़ी उपेच्छा हुई किर्सी में जो उत्पादन होता है उसका उचित मुल्य नहीं हो पाता जैसे किसी फैक्टरी में जो उत्पादन होता है उसका मुल्य नहीं करने के लिए सरकार उद्योग पति को बुलाती है कपड़े में जो कपड़ा उत्पादित होता है उसका मुल्य नहीं करने के लिए उद्योग पति को बुलाती है लेकिन किसान ही एक ऐसा बर्ग है जिसके उत्पादन का उचित मुल्य तैं करने के लिए किसान को कभी बुलाया नहीं जाता है किसान का मुल्य तैं करने के पहले किसान की लागत क्या है किसान का खर्चा क्या है किसान के खेती पर कौन लोग निरभर है उसके परिवार में उसकी आर्थी किसित क्या है उसके बच्चे की पढ़ाई बुरे बाब की दवाई और लड़की की साधी सब क्रसी पर ही आधारि इसलिए भारती जीमन में हमारे सामाजिक जीमन में किर्सी एक महत्वपूर संस्ता है और आज उसको किसान गाउं में मिहनत करके फसल पैदा करता है हमारे प्रधान मंत्रे जी ने फस्त किसानों की आमदनी को बढ़ाने के लिए फसल भीमायोजिना चलाया प्राकिर्तिक आपदा के कारण बहुत से किसानों की फसल बरबाद हो जाती थी जैसे बाढ़ है सूखा है ओला है रेन है उसके होजै से फसल भीमायोजिना चला करके कि उन किसानों को लाभ पहुंचाया है किर्सी किर्सकों की आयब को दुगना करने के लिए उन्होंने बहुत से किर्सी में उपाय किये हैं और किर्सी अंत्रों को छूट दिया है किसानों को विसेश छूट दिया है किर्सी के साथ जो रसायन है जो दवाएं हैं उन पर भी छूट दिया है तो कहने का मतलब है कि खेती को हमारे प्रधारमंतरी नरेंद मोदी और उत्तरप्रदेश की सरकार भी किसानों का जो करजा एक लाख रूपए तक का करजा माफ कर दिया ताकि उनकी आर्थिक इस्थिति में सुधार हो इसलिए हम किसान और किर्सी को बहुत महत्पूर समझते ह आपने कहा कि जो आपकी सरकार ने किसानों के लिए करजा माफ के जैसे वह 10 रुपए का करजा लेता है तो अगर उसको दो रूपे माफ कर दिये जाते हैं तब भी जो आठ रुपए उसका बच रहे वो उसके बौस से लिए तो वह दबा हुआ है इस पर आपकी सरकार क्या क रिड को चुकाएंगे इस भावना से अगर रिड लिया जाता है तो रिड का व्याज बहुत आगी नहीं बढ़ता है और किसान समय से रिड को चुका देता है लेकिन कभी कभी यह होता है कि रिड लिया और उसको किसी दूसरी जगा पैसा खर्च कर दिया ना उत्पादन कर ना समय से रिड चुकाया ब्याज इतना बढ़ जाता है कि ओ कर्जे में डूब जाता है और कभी-कभी उसके घर की दसा बहुत खराब हो जाती है और घवरा करके बहुत से किसान आत्मात्या कर लेते हैं तो रिड लेना चाहिए अपने विकास के लिए रिड लेना चाहिए उत्पादन को पढ़ाने के लिए रिड लिना चाहिए विकास और प्रगत के लिए नो की फिजूल खर्ची के लिए है जैसे आपने कहा कि किसान जो है जो कर्ज जब नहीं दे चुका पाते हैं तो आत्मत्या कर लेते हैं तो इसके बारे में सरकार कोई क्या सोच रहे है कि क वस्तेन को इसकि किसानों को करज लेना पड़ता है किसान हो और बता अचुका हुँ पधाद कर सी की उपच्छा हुई कि पहले हैं चरुल कर कर दो कि इतनी किसन नहीं करता था उसके नए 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 येंद्र नहीं होते थे, नए ने खाद भीज उसको नहीं समय से मिलते थे, सिचाई की साधन की कमी थी, इसलिए किसान कर्ज लेता था, उत्पादन नहीं कर पाता था, वो गरीब का गरीब रह जाता था, लेकिन हालात कुछ बदले हैं, और किसान अपने पेरों पर खड़ा हो रहा है, गन्ना किसानों का जो पकाया था, वो भुक्तान हुआ है, किसान जो है, अमारे पुर्वी उत्य प्रदेश में एक नगदी फसल गन्ना की होती थी, और उसी से सब कुछ खर्चा चलता था, लेकिन आज जो है, गन्ना का बहुत पिछले कई सालो में भुक्तान नहीं हुआ, जिससे किसान गन्ने की बुवाई ही कम कर दिया, कहने का मतलब है है, कि किसान को समय के अनुसार अपने उत्पादन को बढ़ाना होगा, अपनी आमदनी को बढ़ाना होगा, और सरकार को भी जिस तरह से उद्योगों पर सबसीड़ी मिलती है, य जो कि आपने ये बात कहीं कि किसान की पैदावार बढ़ानी चाहिए, तो जो किसान है, वो अपने खेत में दिन रात काम करता है, पसीना बहाता है, फिर भी जो उसकी फसल का जो मूल है, उसको नहीं मिल पाता है, इसका कारण क्या है? नहीं इस साल जो समर्थन मूल धान का मिला है, ग यहों का मिला है, सत्राइसो पचाशाश रुपया, ग यहों का पिछली बार, पंदरासो मिला, तो सरकार आपे कोशिस कर रही है, कि किसानों के उत्पादन का उस्चित मुल्य मिले है, और अगर कोई कमीरा गई है, तो और यह के प्रबधानले कुदो किसान के वह कंप्यान करें एक जिक अपने कि-विग्जान कि मेला का आयोजन किया है उसमें कर्सी जव सक्यूं को बैज्यान को उसमें बशलाया गया है वह उस पर ब्याख्खियान क देते हैं कि कैसे 19 सील खेति किया जाए, तो आजकल प्रयास जो विज्ञान केंद्र हैं, उनके माध्यम से किसानों को नई नई जानकारियां दी जा रही हैं, और उपयोगी उस सिद्ध हो रहे हैं, और कृसी के जो अधिकारी हैं, वो जगा जगा मेला लगवा रहे हैं किसानों का, और किसान को जागरोग किया जाए, इनको नई नई जानकारियां दिया जाए, और इनको आगे बढ़ाए जाए, लग किसानों के लिए बहुत कुछ किया जा रहा है, जी, जैसे ग्राम पंजाएद आपके इसाब से क्या माइने रखती हैं, जो एक गान्दी जी ने चोखंभा राज की क इहां राश्ति होती है, प्रदेश होती है, एक जिले क काई होती है, और एक गायों होती है, गायों जब खूछ रहेगा तभी राष्ट और प्रदेश और देश खूछ हाल रा सकता है, तो गायों की तसा कैसे सुधा All कि एप अपनाना चाहिए कि आज अजादी के बाद उपेचित हैं उन में बुनियादी सुधाय नहीं थी पानी पीने का सुध पानी नहीं था शड़क नहीं थी पानी के निकासी का साधन नहीं था दवा का कोई प्रबंध नहीं हमारी सरकार जो बजट में गाھ formation के लिये गाहओं के उध्धार के लिए गिरामने iven के उध्धान के लिए लगातार कोशिस कर रहे है क्योंकि उनका कि जब गाउन बिक्सित उगा तभी राश्टी का विकास बढ़ा है कि मैं बताया कि क्वोशिस हो रही है लेकिन आप जानती है कि जो भी चावली होते हैं को के आपसर साही होती है या अन्य जो मस्जणरी होती है वो जो गाओं का पैसा जाता है आपको याद होगा कि वारत के पुर प्रधान मंतरी राजियु गान्धी ने कहा था कि जितना हम लोग पैसा भीजते हैं उसका 86% लोग खा डालते हैं जो 14% किसानों के पास जाता है आज आदि के बाद जितने गाओं और किसान के उठ्थान के लिए जितना योजनाय बनी जितना कोशिश की गए अगर इमानदारी से उसका पालन किया गया होता तो बहुत आगे किसान और गाओं गये होते हैं हाँ आज जब से मुदी की सरकार आई है दिन राते कोशिस की जा Kau में बिई दिया जाएजाए गाव को सबकों से चोड़ा जाए अच्छी स्कूल दिये जाए गाव में पानी की निकासी की विवस्ता हो ताकि कोई कमीन रहें उनको बुनियादी सुविधा इंफ्राइस्ट्रग्छर उनका मजबूत किया जाए तब ही डाव Deswegen जिसमें किसानों के लिए बिजली फ्री है लेकिन उत्तर प्रदेश में यह ऐसा नहीं है जो हमारे हां एक सवभागी युजना है उसमें निरवल और गरीब बीपियल के किसानों को मुफ्त कनेक्शन दिया गया है जो गरीब हैं जो बीपियल काड़ धारक हैं जो निरवल हैं उनको सवभागी युजना के तहत निसुलक कनेक्शन दिया जा रहा है और कोशिस हो रही है कि गाउं को बिजली से जोड़ा जाए और अभी हम लोग केंप लगाये थे हर जगा निसुलक कोशिस हो रही है आपको अーんि लगता कि जब कम बिजली के कनेक्शन फ्री दियजा रहा है तो जैसे आने प्रदेशों में बिजली भी धी दो ऐसा नियुए मनेम जेखे बड़ा हो तर्वके किसना निन टीजाना पोगा लोगा थाष तॴूलाव गोजाला हो चिमें में खुशना में टीस किसना सामस चाहिसजास नहीं। दोनों में अंतर है, जैसे हमारे हाँ जो गरीब लड़की लड़कियां हैं, उनको नेशुल का सिच्छा दियाती है, तो ओट्यूसन फीस माफ होती है, न कि जो इक्स्ट्रा चार्जे लगते हैं, ओव माफ होते हैं, जैसे कि आपने पाने की व्यवस्ता की बात की, तो अभी जैसे हमारे हाँ, इंडियामार का पाम की व्यवस्ता की गई, जो बड़े गाउ हैं, उनको सप्लाई देने की कोशिश की गई, टिक ट्राइंक लगाया गया, और नाले, लाइने मिछाई गई पाने की, और उनके माध्यम से सुद्ध, पियर जल देने की कोशिश हुई का तो रहें, लगातार कोशिस हो रही है, लेकिन किसी चीज को सुधारने में तो समय लगेगा, बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका, तो ये तो दे गोरगपुर से भास्वा विधायक, सीतल पांडे जी, जिनों ने हमें बताया कि किसानों के लिए क्लिए हुआ है